जय हो श्री रामचंद्र भगवान की। भारद्वाज द्वारा भरत जी का भ्रम निवारण। सुनी मुनि वचन भरत ही सोचू जय सिया राम। भय को सर कठिन संकोचू जय सिया राम। जानी गुरु गुरु गिरा बहोरी जय सिया राम। चरण बंदी बोले कर जोरी जय सिया राम। सिर धरि आयसु करिय तुम्हारा जय सिया राम। परम धर्म यह नाथ हमारा जय सिया राम। भरत वचन मुनिवर मन भाए जय सिया राम। श्रुति सेवक सब निकट बुलाए जय सिया राम। चाहिए कीन भरत पहुनाई जय सिया राम। कंद मूल फल आनहु जाई जय सिया राम। भले नाथ कही तिन सिर नाए जय सिया राम। हर्षित निज निज काज सिधाए जय सिया राम। मुनि सोच पानहु बड़ नेवता जय सिया राम। तसी पूजा चाहिए जिस देवता जय सिया राम। सुनि ऋषि सिद्ध अणिमादिक आई जय सिया राम। आसु होई सु करें गुसाई जय सिया राम। राम विरह व्याकुल भरत सानुज सकल समाज। राम सानुज सकल समाज। पहुनाई करी हरहु श्रम। कहो मुदित मुनिराज सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय सिया राम। करो कल्याण जय जय राम। मुनि के वचन सुनकर भरत जी हर्ष में बड़ा सोचने लगे और ऐसे कुअवसर पर बड़ा संकोच हुआ। फिर गुरु के वचनों को बड़ा जान उनके चरणों की वंदना कर हाथ जोड़कर बोले, हे नाथ, यही हमारा बड़ा धर्म है कि आपकी आज्ञा सिर पर रख पूरी की जावे। भरत जी के वचन मुनि के मन को बहुत अच्छे लगे। तब उन्होंने अपने सब पवित्र सेवकों को पास बुलाया और कहा कि भरत को पहनाई करना, करवाना चाहता हूँ, जाकर कंद मूल फल ले आओ। तब वे हे नाथ बहुत अच्छा कहकर सिर नवाकर प्रसन्न होकर अपने अपने काम को चले। मुनि ने सोचा कि बड़े पाहुने का न्योता दिया है, जैसा देव देवता हो उनको वैसी ही पूजा होनी चाहिए। यह सुनकर रिद्धियां और आदि अणिमा सिद्धियां आई और बोली कि हे गुसाई, जो आज्ञा हो सो हम करें। मुनि श्रेष्ठ प्रसन्न हो बोले कि छोटे भाई और समाज सहित भरत जी राम जी के विरह में व्याकुल हैं, इनकी पहुनाई कर इनका सारा श्रम दूर करो। मास प्रायण उन्नीसवां विश्राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सुदशरथ जर बिहारी।
रिद्धि सिद्धि सिद्ध धर मुनिवर बाणी जय सिया राम। बड़ भागिनी आपन अनुमानी जय सिया राम। कहीं परस्पर सिद्धि समुदाई जय सिया राम। अतुलित अतिथि राम लघु भाई जय सिया राम। मुनि पद बंदी करिए सोयाजू जय सिया राम। होए सुखी सब साज समाजू जय सिया राम। अस कही रुचिर रचे गृह नाना जय सिया राम। जो विलोकी बिल खाही विमाना जय सिया राम। भोग विभूति भूरी भरी राखे जय सिया राम। देखत जिन्हि अमर अभिलाखे जय सिया राम। दासी दास साजी सब दीन्ही जय सिया राम। जुगवत रही मन ही मन दीन्ही जय सिया राम। सब समाज सजी सिद्ध बल माही जय सिया राम। जो सुख सपने सुरपुर नाही जय सिया राम। प्रथम ही वास दिए सबके ही जय सिया राम। सुंदर सुख जस यथा रुचि देही जय सिया राम। बहुरी सब परिजन भरत कह ऋषि आयसु अस दीन है। विधि विस्मय दायक विभव मुनिवर मुनिवर तप बल कीन्ह सियावर राम जय जय राम। मेरे प्रभु राम जय सिया राम। करो कल्याण जय जय राम। रिद्धि सिद्धियों ने मुनि श्रेष्ठ का वचन सिर पर धर कर अपने को बड़भागनी माना और सिद्धियों के गण आपस में कहने लगे कि राम जी के छोटे भाई भरत अनुपम अतिथि हैं, अतः मुनि के चरणों को प्रणाम कर आज वही करिए जिससे सब राज समाज सुख पावे। ऐसा कह उन्होंने अनेक प्रकार के सुंदर घर रचे, जिन्हें देखकर विमान भी लजाने लगे। उन घरों में भोग और अनेक प्रकार के ऐश्वर्य भर रखे थे, जिनके देखने से देवताओं की भी चाह होती थी। दासी दास सब सामान लिए मन लगाकर उनके मन को देखते रहे। जो सुख स्वर्ग में भी स्वप्न में नहीं है, वह सब समाज सिद्धियों ने पल भर में ही सजा दिए। पहले सब रुचि के अनुसार सुंदर सुख देने वाले स्थान सबको दिए, फिर परिवार सहित भरत जी को स्थान दिया, क्योंकि मुनि की ऐसी ही आज्ञा थी। मुनिनाथ ने तपस्या के बल से ब्रह्मा को चकित कर देने वाला ऐश्वर्य रच दिया। जब भरत जी ने मुनि का प्रभाव देखा तो उन्हें लोकपालों में सब तुच्छ दिखाई दिए। सुख का समाज कहते नहीं बनता, जिसको देखने से ज्ञानी मुनि वैराग्य को भूल जाते हैं। आसन, सेज, उत्तम वस्त्र, चंदोआ, वन बगीचा, अनेक भांति के पक्षी और मृग, सुगंधित फूल तथा अमृत के समान स्वाद।